यहाँ पर देखा कि काफ़ी लोग यहाँ पर मौजूद हैं जिनकी तरफ से मांग की जा रही है कि Prince Sharma की जो है अंतिम संस्कार Prince Sharma का तब तक नहीं किया जाएगा जब तक इस पूरे मामले की तहकीकात NIA को नहीं सौंपी जाएगी।
NIA की जाँच की गई है और ये कंप्लीट यहाँ के जो लोग हैं के फैसला लिया है, जब तक ये केस NIA को नहीं सौंपा जाएगा तब तक कोई सीबीआई यहाँ नहीं की जाएगी।
जब स्टार्टिंग में ये केस हुआ था, हमने पूछा डॉक्टर से, तब बोलते नहीं हमने सर्जरी वगैरह कर ली है, ये ओके है। तीन चार दिन के बाद उनको ऐसा कौन सा सपना आ गया कि बोलते नहीं इसको डिस्चार्ज करना है जम्मू। उन्होंने बहाना लगाया कि इसको स्पाइनल कॉर्ड के एक एक्सरे करनी है, उसके कारण इसको भेजा जाएगा। और नेक्स्ट डे से ही वो फॉल होना शुरू हो गया और उसकी आज डेथ हो चुकी है, आपने जैसे सुना।
इस वक्त हम डांगरी के उसी घर के बाहर मौजूद हैं जो 23 वर्षीय Prince Sharma का घर है। Prince Sharma जो 23 वर्षीय था, जिंदगी और मौत की जंग लड़ता रहा और आज Prince Sharma ने अपने इस इलाके को, अपने लोगों को अलविदा कह दिया। डांगरी का ये वही इलाका है, ये पूरा मातम बिछा हुआ है इस इलाके में और गम की लहर इस पूरे इलाके में इतनी है कि लोग सहमे हुए हैं, डरे हुए हैं। अगर सिक्योरिटी फोर्सेस की बात की जाए तो इस पूरे इलाके में जो है सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात है। हर इलाके को पूरी तरह से चेक किया जा रहा है, पूरे इलाके की छानबीन की जा रही है। लेकिन सुबह चार बजे Prince Sharma ने आज इस दुनिया को अलविदा कह दिया, जिसके बाद इस इलाके में एक बार फिर से मातम बिछा हुआ है। Prince Sharma के घर के बाहर हम मौजूद हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर लोग कितने मौजूद हैं और जो परिवार से मिलने के लिए आए हुए हैं। मैं Prince Sharma की कुछ दो चार बातें आपसे शेयर करना चाहूँगा और इसके घर के बारे में कुछ बताना चाहूँगा। ये Prince Sharma वही है जिसने अपने भाई दीपक को भी खोया है और आज से कुछ साल कबल अपने वालिद को भी खोया है, लेकिन एक माँ बची है जिसने अपने दोनों बच्चों को जो है इस आतंकी हमले में खोया है। इस पूरे इलाके में दहशत भरा माहौल है और कितनी गम की लहर होगी ये आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसी मामले को लेकर इस वक्त हम Prince Sharma के घर में मौजूद थे और हमने यहाँ पर देखा कि काफ़ी लोग यहाँ पर मौजूद हैं जिनकी तरफ से मांग की जा रही है कि Prince Sharma की जो है अंतिम संस्कार Prince Sharma का तब तक नहीं किया जाएगा जब तक इस पूरे मामले की तहकीकात NIA को नहीं सौंपी जाएगी। मेरे साथ इस वक्त इसी Prince Sharma के रिश्तेदार हैं, इनसे बात करने की कोशिश करेंगे।
जी, Prince Sharma जो था ये सातवां आदमी था जो क्रिटिकली इंजर्ड था। छः की तो पहले डेथ हो चुकी थी और अभी भी हमारे जो आ, कम से कम बारह तेरह जो व्यक्ति और हैं जो हॉस्पिटल्स में एडमिट हैं, जो अभी ज़ख्मी हैं, लेकिन प्रिंस उनमें से ऐसा था जो क्रिटिकली इंजर्ड था। यहाँ हॉस्पिटल वाले जो डिस्ट्रिक्ट रजौरी के हॉस्पिटल वाले जो बोलने लगे कि नहीं वो ठीक है, ओके है, इसको और कुछ हमें यहाँ से इसको ट्रांसफ़र करने की ज़रूरत नहीं है केस को जम्मू में। जब स्टार्टिंग में ये केस हुआ था, हमने पूछा डॉक्टर से, तब बोलते नहीं हमने सर्जरी वगैरह कर ली है, ये ओके है। तीन चार दिन के बाद उनको ऐसा कौन सा सपना आ गया कि बोलते नहीं इसको डिस्चार्ज करना है जम्मू। उन्होंने बहाना लगाया कि इसको स्पाइनल कॉर्ड के एक एक्सरे करनी है, उसके कारण इसको भेजा जाएगा। और नेक्स्ट डे से ही वो फॉल होना शुरू हो गया और उसकी आज डेथ हो चुकी है, आपने जैसे सुना। उसकी बॉडी से जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली उसकी बॉडी में से बुलेट निकली है। और उसकी बॉडी में से बुलेट निकली है तो फिर यहाँ कौन सी सर्जरी हुई थी? फिर एक छोटी लड़की है जो हॉस्पिटल में पार्शली एडमिटेड थी, उसको इतना फोकस ही नहीं किया हुआ था, सानवी शर्मा।
सानवी शर्मा।
वो घर आई, घर आके हमने उसकी कंडीशन देखी कि वो काफ़ी लेजी सी है, उठ नहीं रही है, कुछ नहीं है। तो उसको हम भी खुद बात कर रहे थे, बोलते नहीं मैं ओके हूँ, ठीक है। बाद में हमें पता चला कि उसको स्प्लिंटर एक अंदर लगा हुआ है और उसकी जो इंटेस्टाइन है उनको काट लिया, ब्रेन में भी लगा हुआ है। ये अंधे थे क्या? इनको नहीं दिखा? क्या इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, क्या चेकिंग कर रहे थे डॉक्टर्स यहाँ पे? इनको ये नहीं पता कि बच्चा जो है अंदर से पूरा जख्मी हुआ है, उसको अंदर ब्लीडिंग हो रही है, अभी उसका जम्मू जो है ऑपरेशन हुआ है। कहने अभी हमारी यही एक ही डिमांड है कि अभी तक तो जितनी भी एडमिनिस्ट्रेशन ने लैकिंग बरतनी थी बरत दी, ठीक है, हमारे बंदे जो जाने थे वो चले गए, लेकिन आगे ये सब घटनाएं वापस ना दोहराएं उसके लिए हम ये डिमांड कर रहे हैं कि NIA जो है वो खुद आके यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन करे। जब तक NIA की टीम यहाँ पे नहीं आती है तब तक जो हमारा सातवां आदमी है प्रिंस, उसका हम अंतिम संस्कार नहीं करेंगे। ये हमारी
इनका साफ कहना है कि NIA की टीम जब तक यहाँ पर मौका पर नहीं पहुँचती और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जब तक रिटर्न में लोगों को नहीं देगी कि ये पूरा मामला जो है, इस मामले की तहकीकात NIA नहीं करेगी, तब तक जो Prince Sharma है उसका अंतिम संस्कार नहीं किया जाएगा। जी, तो उसके अलावा भी इन्होंने कई तरह के आरोप लगाए हैं कि हमारे मरीज़ जब GMC associate district hospital Rajouri में यहाँ पर शिफ्ट किए गए, उनकी प्रॉपर देख रेख नहीं हुई। इसके बारे में और क्या बताएं?
एक तो वो तो हॉस्पिटल की बात तो आपको मैंने बता दिया कि वहाँ पे कोई देख रेख नहीं हुई है। सेकेंडली जो आ, मैं ये पूछना चाहता हूँ डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से, जो फर्स्ट डे टेररिस्ट आए यहाँ पे, उनने बुलेट चलाई, उनने फायरिंग की, बच्चों को मार दिया, लोगों को मार दिया, जो मारना था फर्स्ट डे हो गया नाइट। सेकंड डे जो लॉस हुआ हमारा, उसकी जिम्मेदारी कौन ले रहा है? एडमिनिस्ट्रेशन ने जिम्मेदारी ली है क्या? जो कंसर्निंग ऑफिसर थे उस दौर उस दौरान के इंसिडेंट रात को हो गया, इन्वेस्टिगेशन टीम की ये जिम्मेदारी नहीं बनती थी वो चेक करने की। अगर वो चेक किया उन्होंने तो क्या चेक किया? वो जो इन्वेस्टिगेशन टीम के जो ऑफिसर्स थे, क्या उनको सस्पेंड आज तक किया या नहीं किया है? क्या उनके खिलाफ एफआईआर लॉन्च हुई है या नहीं हुई है? अभी तक हमारे पास ये कोई रिपोर्ट नहीं है। और सात से आठ दिन हो गए हैं, हमारा जो पीछे का जितना इंसिडेंट हुआ है इसकी कोई प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई है। सिर्फ लोगों को यहाँ से पकड़ के उठा के लेके जा रहे हैं हमें दिखाने के लिए, नहीं जी हम लोगों को उठा के लेके गए हैं। और इसी के बाद थोड़ी देर के बाद देखते हैं आधे पौने घंटे के बाद वो बंदा हमारे पास होता है, क्या पूछताछ करते हैं, सिर्फ वहाँ पे बूथा दिखा के, उनका शक्ल दिखा के एडमिनिस्ट्रेशन में वापस उनको यहाँ पे छोड़ देते हैं। कुल मिला के सारे सारा का सारा एक पर्दा डाला जा रहा है, हमें सिर्फ बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कि हम इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, बाकी इन्वेस्टिगेशन कुछ नहीं हो रही है। और मैं आपको एक बात और बता दूं, अगर ये सिस्टम, अगर ये वाली जो इन्वेस्टिगेशन है प्रॉपरली नहीं हुई है तो हमारे बीच में जो स्लीपर सेल्स हैं ये सब जानते हैं कि हमारे बीच में स्लीपर सेल्स हैं और उन्हीं की वजह से हुआ। वो कल को इतना बड़ा कांड कर देंगे यहाँ पे कि कोई भी दुनिया की ताकत उनको रोक नहीं पाएगी और सिर्फ हम हाथ मलते रह जाएंगे।
जी।
जी।
और ये आपने सुना कि उन्होंने जो साफ तौर पर कुछ बातों का खुलासा किया है, जिसमें उन्होंने ये साफ कहा है कि एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस इंतज़ामिया के साथ साथ सिक्योरिटी की जितनी भी एजेंसीज हैं, उनकी तरफ से लापरवाही बरती जा रही है, तहकीकात उस तरह से नहीं की जा रही है जिस तरह से की जानी चाहिए थी।